Entrepreneurship के फ़ायदे क्या हैं? पहली चीज़ तो ये है कि आपको जो पसंद है वही काम करिए, यानी आपकी कोई हॉबी है, मतलब आपके कोई शौक़ है, या आप में कुछ ऐसी स्किल्स हैं जो औरों में नहीं है, आप में कुछ ऐसी बात है, ऐसा आप काम कर सकते हैं जो दूसरों में नहीं है। तो आपका जो इंटरेस्ट है उसी को आप अपना बिजनेस बना सकते हैं, अपना जॉब बना सकते हैं, अपने इंटरेस्ट को। दूसरी चीज़ है work for yourself not for others. होता क्या है कि जब हम वेज एम्प्लॉय होते हैं तो हम किसी के लिए काम कर रहे होते हैं और वो काम बिल्कुल टर्म्स एंड कंडीशन के बाध्य होता है। जो आपको काम करना है उस तरीके से आप काम करते रहेंगे। लेकिन यहाँ पर आप खुद के लिए काम कर रहे हैं, एज अ entrepreneur आप खुद के लिए काम कर रहे हैं और आपको जो पसंद है वो कर रहे हैं और जो नहीं पसंद है वो नहीं कर रहे हैं। आपको क्या काम करना है और आपको वो काम किस तरीके से करना है ये आपके ऊपर है as a entrepreneur. Profits, profits में ये है कि आपका जितना भी आप कमा रहे हैं, जितना भी इनसे प्रॉफिट कमा रहे हैं वो सब आपका है। लेकिन यहाँ पर आप, जैसे मैंने कहा ये फाइव सी आर भी कमाते हैं, पाँच करोड़ भी कमा रहे हैं पर मंथ, तो आपको दस हज़ार की सैलरी है तो दस हज़ार ही मिलती रहेगी, थोड़ा बहुत इंक्रीमेंट मिल सकता है। मोर रिस्क मोर प्रॉफिट, जितना ज़्यादा रिस्क लेंगे, जिसे कहते हैं ना, जितना आप मेहनत करेंगे उतना आपको पैसा मिलेगा, काम करेंगे। जितना ज़्यादा रिस्क लेंगे उतना ज़्यादा प्रॉफिट के आसार हैं। ध्यान रखिएगा, हमेशा तो ट्रू नहीं होता है, बहुत ज़्यादा रिस्क भी नुकसान कर देता है, लेकिन जितना कैलकुलेटेड रिस्क लेंगे उतना प्रॉफिट मिलेगा आपको।